हलो गाइस कैसे हैं आप सब मेरे नेया वीडियो में आपका स्वागत है मैं आपके लिए लाया हूँ एक नया एंड्रोड अप्लिकेशन तो चलिए चेक करते हैं तो आज जिस अप्लिकेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका एक छोटा सा प्रिविव आपने आप भी देखा तो मैं पताना चाहूंगा यह कोई अप्लिकेशन नहीं है यह एक लाइव वाल्पेपर है और बोल सकते हैं अप्लिकेशन भी है तो इसका नाम है मैजिक फ सट करने के लिए अप्लिकेशन की क्या जरूरत है तो मैं बता दूं घाइज यह जो लाइव वाल्पेपर आप देख रहे हैं या आप इससे दर्वारा सट कर सकते हैं इसके हैं इसकी है इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यह आप फ्री में यूज कर सक ले सकते हैं ज्यादा features के लिए तो इधर-इधर के बाते छोड़के चलिए app के अंदर चलते हैं तो अभी मैं app open कर लेता हूँ app open करने के बाद आप उस screen पे normally कुछ दिखाईने देगा completely black screen रहेगी एक छोड़ा सा animation आएगा फिर पूरा screen black हो जाते हैं लेकिन अगर आप इसके बाद screen पे touch करते हैं तो आपको जो है एक बहुत अच्छा सा animation देखने को मिलता है आप देख सकते हैं यह application कितनी amazing है तो बाकी features की ओर check करते हैं नीचे आप देख सकते हैं तीन dots उस पे click कीजिएगा तो यहां पर आपको live wallpaper की option मिल जाएगी उस पे click कीजिए और यह जो wallpaper आप देख रहे हैं इसका live wallpaper set कर सकते हैं set wallpaper पे click करने के पाद आपकी screen पे यह live wallpaper set हो जाएगी live wallpaper हमने set कर लिया है चले मैं screen पर देखते हैं अभी इसका effect क्या है सबसे best part यह लगता है कि इस पे आपको background पे कोई पे animation देखने को नहीं मिलेगी तो आप सोच रहे होंगे कि अगर background में कोई animation नहीं है तो यह live wallpaper कैसे हुआ तो मैं बता रहता हूँ live wallpaper पे हमेशा background पे animation चलने के वज़े से आपके battery बहुत जादा use होती है लेकिन अगर आप यह application को use करते हैं यह तभी effect आएगा live wallpaper का जब आप screen को touch करेंगे तो इससे हमें दो फायदे होते हैं एक आपका wallpaper जो है live है लेकिन battery यूज नहीं करता है और जब भी कभी screen को touch करेंगे यह बहुत ही amazing सा animation show करता है तो चलिए चेक करते हैं इक बारक चलिए application पर return चलते हैं और कुछ दूसरे settings और option चेक करते हैं तो यह application में आ गया menu option पर चलेंगे और यहाँ पर देखे अगर आप इस पर जाते हैं तो आप जो है इस application का फुल वर्जन खरी सकते हैं इसमें बहुत सारे extra options आते हैं इस तो चले settings के अंदर settings के अंदर आप देख सकते हैं बहुत सारे options हैं wallpaper की अलग अलग different designs किये हैं और यहाँ आपर आप चाहें तो उन wallpaper की settings को change कर सकते हैं अपने साथ चलेकर वैसा बना सकते हैं क्योंकि मैं जो वर्जन यूज कर रहा हूं वो free version है तो यहाँ पर जो है आपको सारी wallpapers का usage आप नहीं कर सकते हैं मैं आपको दिखाना चाहूंगा अगर आपको ये paid version पे click करना क्या होता है तो वहाँ पर आपको एक ads देखने के लिए बोल लाइब वालपेपर के तरह है स्कुरी वर्जन में दो लाइब वालपेपर प्री हैं तो मैं एक जो फ्री वर्जन है मैं उसको आपको चेक तरवा देता हूं अभी ये जो वर्जन है इस पे crazy colors नाम का दूसरा वालपेपर है इसको आप activate कर सकते हैं और उसको भी देख लेत जैसे आप स्क्रीन के देख रहे हैं अनिमेशन स्टार्ट हुआ और तिरे दिरे से वह जाना गायब होने लगा है थैंक्यू काईज वीडियो को लाइक कर दिजेगा शेर कमेंट सब कर दिजेगा अगर अच्छा लगा हो और मेरे चैनल को रेगुलर विजिट करते रही है क कि मैं हर रोज ने ने वीडियो से लाते रहूंगा इस तरह के